नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही yummy and easy paneer tikka. Actually paneer टिक्के का असली फ्लेवर तो तंदूर पर ही आता है, पर मैं आज बिना ओवन एंड तंदूर यूज़ किए पनीर टिक्का बनाने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल Roopam khana khazana को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज की इस शानदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। देखिए, इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एकदम फ्रेश पनीर लिया है। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम्स पनीर यूज़ किया है, आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इन्हें क्यूब शेप में कट कर लेना है। ज़्यादा छोटी शेप्स में कट मत कीजिएगा क्योंकि फिर पनीर टूटने का डर रहता है। देखिए, मैंने इतने बड़े टुकड़ों में कट किया है। अब मैं कट करूँगी वेजिटेबल्स। सबसे पहले मैंने ले लिया है धनिया पत्ता, इसे एकदम बारीक कट कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बड़े से साइज़ का शिमला मिर्च यूज़ किया है, इसको भी मैं क्यूब शेप में कट कर लूँगी। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हो या फिर जो आपको पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ दो वेजिटेबल्स का ही यूज़ किया है, शिमला मिर्च और प्याज। आप चाहे तो टमाटर भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब प्याज कट कर लूँगी। जैसे मैं प्याज को कट कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से आपको कट करना है। देखिए, सबसे इजी ट्रिक है प्याज को क्यूब शेप में कट करने की। तो चलिए, सारे प्याज यहाँ पे क्यूब शेप में कट हो चुके हैं। अब हम करते हैं merination की तैयारी। पनीर और वेजिटेबल्स को मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे फ्रेश कर्ड ले ली है। देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी स्पाइसेस। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर, जितना आपको स्पाइसी पसंद है उसके अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर, then काले मिर्च ले लिया, इसे मैंने घर पे ही पीस लिया था। आधा चम्मच गरम मसाला, ये मेरा होममेड गरम मसाला था। अजवाइन ले लीजिए, इसको क्रश करके डालिए, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। एक बड़े चम्मच से बेसन, इससे कंसिस्टेंसी थिक रहती है। स्वाद अनुसार नमक और पनीर टिक्का मसाला, ये ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं। फिर आधा चम्मच आमचूर पाउडर, दो टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। देखिए, मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया, आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं या बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। तो हमारा ये बैटर मिक्स हो चुका है। इसमें आप डाल दीजिए लेमन। हमने वैसे आमचूर पाउडर ऐड किया था, आप चाहे तो लेमन डाल सकते हैं अगर आपको खट्टा पसंद है, अदरवाइज़ आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। तो चलिए मैरिनेट करने के लिए तैयार है। अब हम इसमें डाल देते हैं पनीर के क्यूब्स और जो वेजिटेबल्स हमने कट करके रखे थे वो भी हम इसमें ऐड कर देते हैं।
अब आप इनको एकदम केयरफुली मिक्स कर लीजिए क्योंकि पनीर सॉफ्ट होता है, अदरवाइज़ टूट जाएगा। अब आप ये मैरिनेटेड पनीर और वेजिटेबल्स को आराम से स्टिक में डाल लीजिए। देखिए मैंने यहाँ पे तीन स्टिक्स में बनाया है, बाकी मैं नॉर्मल पैन पे ही बनाने वाली हूँ। ये देखिए इनको बहुत ही आराम से मैंने स्टिक में डाला है। अब इस पर आप ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, एकदम बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब मैंने यहाँ पे एकदम बड़े से साइज़ का पैन ले लिया है, इसमें मैंने डाल दिया है बटर और इसे गर्म होने देंगे। देखिए बटर हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एकदम आराम से डाल देंगे यहाँ पे Paneer tikka स्टिक्स के साथ और इसे मीडियम फ्लेम पे ही कुक होने देंगे। यहाँ पे मैंने देखिए नॉर्मली पैन पे भी ऐसे कुछ पनीर और वेजिटेबल्स डाल दिए हैं, ये ऐसे ही नॉर्मली भी कुक हो जाएंगे। आपको जो सा तरीका अच्छा लगता है आप उस तरीके से बनाइए। ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। इसमें हमने बिल्कुल तंदूर ओवन का यूज़ नहीं किया है, पर फ्लेवर वैसा ही आने वाला है कम मेहनत में। आप इसे बीच बीच में फ्लिप भी करते रहिए ताकि ये आगे पीछे दोनों तरफ से सिक जाए और एकदम केयरफुली कीजिएगा। और इसे दो से तीन मिनट के लिए और कुक कर लीजिए। देखिए मेरे पास थोड़े और बच गए थे तो मैंने ये सब भी इस पैन पे डाल दिए और इसे भी कुक कर लूँगी। तो तैयार है हमारा Paneer tikka. इसे कीजिए कोल्ड ड्रिंक के साथ सर्व। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना है ये। एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मैं आपको एक पिक भी करके दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट पनीर था, अच्छी तरीके से कुक हो चुका था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करे बिना बिल्कुल नहीं जाना है। कल मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.